हेलो एवरीवन, आज की ये रे, ये रेसिपी macaroni pasta की रेसिपी है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में आज हम बनाएँगे और इसे फटाफट से तैयार करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। अब चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए एक बॉल मैंने macaroni pasta लिया है और अब यहाँ पे देखिए एक पैन में मैंने बॉयल करने के लिए पानी रख दिया था। जैसे ही बॉयल आ जाएगा यहाँ पर इस, इस स्टेज पे हाफ टी स्पून यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करते ही साथ में ही हम यहाँ पर macaroni pasta जो है इसमें ऐड कर देंगे। तो जितने भी आपको बनाने हो, मैंने यहाँ पर एक बॉल का यूज किया है, आप चाहे तो बेसी क्वांटिटी भी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी बनाने हो तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करते हुए देखिए जो भी बचे हुए हैं सारे को अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। थोड़े से प्याले में चिपक गए थे, ये देखिए इस तरीके से, और मैंने सारे को निकाल करके इसमें ऐड कर दिया है और इसे हम दो से तीन मिनट तक हम इसे कुक करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर आप लीड को कवर करके भी आप इसे पका सकते हैं। हाई फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे तो तुरंत पक जाएगा। तो ये देखिए मैंने तीन मिनट हो चुके हैं, तो बहुत अच्छे से ये इसने कुक हो चुका है। ये pasta जो है बिल्कुल हमें देखिए इसे ओवर कुक नहीं करना है, 80% तक हम इसे कुक करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम अगर प्रेशर दे करके इसे हम कट करेंगे तभी ये कट होगा, तभी हमारी ये जो macaroni है बिल्कुल परफेक्ट कुक हो चुकी है। तब इस स्टेज पे क्या करेंगे, हम इसे निकाल लेंगे। तो हमें अगर 100% अगर इसे कुक कर लेंगे तो ये बिल्कुल मैशी हो जाएगी, चिपक सी जाएगी। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेंगे, तो पूरा कुक नहीं करना है, थोड़ा सा बाकी रहे, उसके बाद ही आप इसमें इसे आप निकाल लीजिए। तो चलिए हमें इसे बाद भी, बाद में भी हम इसे कुक करेंगे तो जो भी बची कुची जो कसर होगी बाकी सब पक जाएगी। तो ये देखिए ये इसमें, इसमें मैंने निकाल लिया है। तो एक चम्मच आप यहाँ पर ऑयल डाल देंगे और इस तरीके से टॉस कर लेंगे। इससे होगा क्या कि ये जो है चिपकेगी नहीं एक दूसरे से। अब देखिए वापस से मैंने वही पैन लिया है और इसमें एक से दो चम्मच आप यहाँ पर ऑयल डाल देंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर तीन से चार पीस मैंने लहसुन की कलियां को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और अब इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखना है, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। और सारी प्रोसेस जो है बिल्कुल हाई फ्लेम पर ही करेंगे। तो अब थोड़ा सा हम इसे सौटे कर लेंगे, अच्छी सी खुशबू आ जाए उसके बाद हम यहाँ पर कुछ और भी ऐड करेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे चला लिया है। एक मिनट इसे आप चला लेंगे, उसके बाद यहाँ पर अब प्याज को ऐड करेंगे। तो एक प्याज मैंने बड़े साइज का लिया था, बिल्कुल बारीक चॉप किया है इसे भी मैंने, और इसमें अब डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें जो है थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक इसे हम पकाएंगे, यानी कि दो मिनट इसे हम पका लेते हैं। अच्छा से ये सॉफ्ट भी हो जाएगा और थोड़ा सा ये, ये जो है थोड़ा सा इसमें कलर भी आ जाएगा और इसका मीठापन भी जो होता है वो भी रह जाएगा। तो बस हमें इतना ही पकाना है, ये देख सकते हैं बस इतना ही।
तो ये देख सकते हैं बहुत अच्छा से ये सॉफ्ट भी हो गया है, बहुत अच्छा सा कलर भी आ गया है। तो हमें बस इतना ही अब चाहिए। तो अब इस स्टेज पे क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए शिमला मिर्च मैंने लिया था, छोटे साइज का शिमला मिर्च था, तो मैंने इसे क्यूब्स में मैंने कट कर लिया है और अब इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसे भी एक मिनट हम इसे भी पका लेते हैं ताकि ये भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगी शिमला मिर्च। तो इससे पहले क्या करते हैं, थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने से क्या होगा कि ये जो शिमला मिर्च है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। तो इसे हम, अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ही नमक यूज़ किया है, नमक मैं मैं थोड़ा सा और भी ऐड करूँगी, काला नमक का यूज़ भी करना है मुझे। तो यहाँ पर थोड़ा सा देखिए, यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर यानी कि ये कलर वाला मिर्च पाउडर है, तो मैंने इसे ऐड कर दिया है, ठीक है। आप अगर चाहें तो यहाँ पर हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा टू पिंच मैंने काली मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है और यहाँ पर ऑरिगेनो यहाँ पर ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून आप ऐड करें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। और काली मिर्च का पाउडर आप ऐड करेंगे तो इससे बहुत ही चटपटा सा स्वाद आएगा। तो ये, ये सब डाल करके अच्छे से स्टर कर लेंगे। अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगी ना, तब यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज के दो टमाटर को मैंने मैंने प्यूरी बना के लिया था और अब इसमें ऐड कर दिया है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे चॉप करके भी आप डाल सकते हैं, लेकिन ये इससे होता क्या है कि ये आपकी जो ग्रेवी बनेगी, ये इसके जो सॉसेस जो तैयार होंगी ना, तो इससे जो बहुत ही बढ़िया तैयार होगी, इसलिए मैंने यहाँ पर इसे पीस करके डाला है। तो अब यहाँ पे देखिए मैंने काला नमक यूज कर लिया है थोड़ा सा, इससे इस, इसका जो स्वाद है बहुत ही टेस्टी आएगा, बहुत ही बढ़िया आएगा काला नमक से। और अब इसे हम इसकी भुनाई कर लेंगे अच्छे से। ये जब इसका पानी बिल्कुल सूख जाएगा, ऑयल बिल्कुल सरफेस पे आ जाएगा, तभी हम और भी कुछ ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल ये अच्छे से ये ठीक हो गया है, बिल्कुल सूख चुका है। और ये देख सकते हैं ऑयल भी बहुत बढ़िया से एकदम सरफेस पे आ गया है। तो आप क्या करते हैं, अब यहाँ पे देखिए मैंने हाफ टी स्पून से भी कम थोड़ा सा मैंने चीनी ऐड किया है, ठीक है। चीनी ऐड करने का मतलब ये होता है कि देखिए टमाटर आप जो भी ऐड करें, या देसी हो या विदेशी हो, टमाटर थोड़ी सी खट्टी होती ही है, तो उसको बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर चीनी ऐड कर दिया है, तो इससे हो बैलेंस हो जाएगा। और देखिए बच्चों को तो सॉस जो है बहुत पसंद आते हैं, तो यहाँ पर आप एक से दो चम्मच आप सॉस भी ऐड कर सकते हैं। तो सॉस ऐड कर दीजिए, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। आपकी मर्जी, अगर आप सॉस वाला नहीं खाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सॉस डाल दिया है और अब सारी macaroni जितनी भी मैंने बॉयल करके रखा था ना, बस अब इसमें ऐड कर देना है। अच्छे से इसमें ऐड कर दीजिए और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिएगा। ये इसे मिक्स करने के बाद देखिएगा बहुत ही चटपटा सा स्वाद आएगा यहाँ पर।
तो इसमें आप अगर चाट मसाला भी यूज़ करना चाहें तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको चीज़ पसंद हो तो इसे अच्छे से मिक्स करके उसके बाद आप यहाँ पर चीज़ भी ग्रेट करके ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर चीज़ वाली नहीं बनाई है तो इसलिए मैंने यहाँ पर चीज़ नहीं ऐड किया है। अगर आपको चीज़ पसंद हो तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो बढ़िया से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे स्टर कर लेंगे। अच्छे से मिलाएं, बिल्कुल एक एक Macaroni में जो है इसका जो टेस्ट है, इसका फ्लेवर है पहुंच जाना चाहिए। अच्छे से मिक्स कीजिएगा और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा एकदम बिल्कुल चटपटा स्वाद आया है इसका। और इस तरीके से सारे को अच्छे से मिक्स कर लिया। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो ये देख सकते हैं। और ये इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। तो चलिए एक प्लेट में हम इसे निकाल लेते हैं और इसका कलर देख सकते हैं कितना फाइन आया है। और इसके ऊपर से थोड़ा सा धनिया की पत्ती से गार्निशिंग कर लीजिए, बहुत ही चटपटा सा स्वाद आया है। तो I hope कि मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। ये देख सकते हैं इस तरीके से आप अगर बनाएंगे तो बच्चे लोग Macaroni बहुत ही टेस्टी से खाएंगे, एक भी नहीं छूट।